वेलकम डियर स्टुटेंट कैसे आप लोग सब मैं रुपिंदर सचिन गडियो और वेलकम करता हूँ हमारे और आपकी यूटूब चैनल पर दैस केमेस्ट्री गुरुजी फाउंडेशन तो कैसे हो बचा लोग बचा लोग हमने स्टार्ट किया था चैप्टर हमारा नेचल रिसोर्सिस का एनवायरमेंट पर से हमने क्या-क्या टोपिक कर लिए थे इसको एक बार रिकाप्चुलेट करते हैं और उसके बार हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टोपिक पर जहां से आपका आने वाला है कोश्चन और इस चैप्टर में वेटा फाइफ मक्स पूरे कंप्लीट कर रहा है और फाइफ मक्स ऐसे है कि आपको कंफर्म होंगे कि कहां से आएंगे कोश्चन ठीक है इकोसिस्ट के बारे में, और इकोसिस्टम नैचरल और आर्टिफिशल हम कर चुके हैं कि कैसे कियसे ही नेंचरल है और यहीं से बटा बाय्योटियक का इस पार्ट से आपका कंफ्प्शन आने वाला है यहहां बैला आपको बताया था तो यह सारे के सारे आपके बहुत important part है चलिए आप हुमारा जो आज का topic वह स्टार्ट करने वाले हम आज का हमारे topic वह आज का रहेगा आज यह तो थोड़ा यहां से एक तरीके से मतलब आह ले ना या हमने रोटी बनाई रोटी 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 ठीक है ऐसे चपाती बांते गई तो चेन बन गई क्या ऐसे होता है कर फूड़ चेन नहीं होई हमने विए पिछलर टोपिक में किया था कि हमारे पास कौन-कौन से और्ग करते हैं सबसे पहले हम बात करते थे producer की, ठीक है, producer के बाद हमारे आते है consumer, ठीक है, और consumer से last में हमने चला था, decomposer के उपर, और जहां से मैंने बोला थे कि बहुत सारे question बन रही है, ठीक है, तो इस तरीके से क्या होता है कि primary जो हमारे producer है, उनको कौन इट करते हैं बई, primary consumer, primary consumer को कौन they are eaten by secondary consumer, and so on, and finally at the decomposer level, ठीक है, इसी तरीके से एक chain बन जाती है कि, एक organism, एक sequence में eaten up हो रहे हैं, खा रहे हैं, तो उसी को ही हम बोल देते हैं भई, food chain, ठीक है, तो इसकी अगर proper definition देखी जाए तो, food chain को हम कैसे define करेंगे, ठीक है, पता भी होना चाहिए बई, क्योंकि अब subjective part है, इसमें आपको पता भी होना चाहिए, चले, यही एक्जाम्पल लेंगे, और यही से start करते हैं, को food chain हमारा क्या बना भी, it is the sequential, it is the sequential interconnecting of organism, इसमें सारे के सारे organism connect हैं आपस में, कैसे connect हैं, और निजम, by transferring of food energy, भाई, खाना खाएंगे, तभी तो energy बनेगी, transferring of food energy, तो food energy से transfer है, food energy जब transfer हो रही है, एक organism से, दूसरे organism से, so it is the sequential interacting of organism, by transferring of food energy, कहां से हो रही है, food energy transfer, from, सबसे पहला कुंसा था भाई, producer to, कहां तक जाएगा भाई, consumer, in a different tropic level, ट्रोपिकल, ट्रोपिक लेवल, ट्रोपिक लेवल, अभी एक word हो रहा गया, भाई, ट्रोपिक लेवल क्या होता है, ठीक है, इसको भी detail में करेंगे, तो सबसे पहले देखते हैं, भी food chain में, एक sequential organism का interaction हो रहा है, और वो कैसे हो रहा है, भाई, या तो वो eaten होंगे, by, eaten other organism, और, being eaten by, organism at upper level, अपर लेवल, अभी अपर लेवल, और ये ट्रोपिक लेवल बारबर, हम यूज़ कर रहे हैं, तो यह ट्रोपिक लेवल क्या होता है, ठीक है, इसको detail में करते हैं, तो यहाँ सा अगग बई, एक्जाम्पल देखते हैं, तो सबसे पहला, हमारा जो यहाँ पर, चुटकु सा बड बैठा है यहाँ पर आपकत अफे इधर ग्रैट मेरा अपर शनकी मोटा रहा मोटा टाजा बडी तो सुद डाऑ है इसका बुसे नहीं पता था वह यह है इसका सबसे रहा है राहा है कि सी क्यूल मैं क्या हो राही है कि एक सीवेंस बन रही है organism की जिसमें organism या तो अपने नीचे वाले organism को eat कर रहा है and also becoming a food of organism at the upper level and that is called food chain ठीक है या तो खुद खाना बना ले रहा है अपने नीचे वाले लेवल के organism से या हो क्या कर रहा है खुद किसी upper level वाले organism का food बन रहा है that is called the food chain ठीक है यह जो बेटा food chain थी यह two type की होती है ठीक है यह होगे हमारी terrestrial वाली यानि land वाली ठीक है दूसरे होती है हमारी aquatic वाली aquatic मतर्प्लांट वाले प्लेंग अगर हम बात करके है तोह प्लांट विर्व मिल comment bought off क्रेंढों साlles toिक्ति सब्केड वाइं षोटब्र के लिए भाई अपका फैंटो का मतलब होता ही सारे रीक वर्ड है ठीक है 5昨 मतलब बतब plants ठीक है? Planctons तो phytoplanktons क्या? Planctons मतब कहां कही है? वोटर के plants हैं ठीक है? वोटर के plants किसका food बन रहे हैं सबसे पहले Jew planktons ये Jew इट बड़ा शावी Jew से सबसे पहले आपको सबसे पहले पता लगता है Jew यानि animals ठीक है? जून एक वर्ड होता है ग्रीक में उस जून से ही मनाया जू जू प्लैंक टॉंस यानि यह कौन से है इस प्लांक टॉंस जो फाइटो प्लांक टॉंस को इट करने वाले उसको हम कह से क्थे भी है यह अपर प्राइमरी कंजूमर यहां पर फिश लार्वाए यह खा जाएगा जू प यह हमारा टर्शिरी कंजूमर है यह हमारे बीटे बोटर की बात कर रहे है यानि एक्वाटिक में कि फूट चेंट कैसे होती है और इस ओल अबाउट फूट चेंट एड़ लैंड यानि टैरिस टेल लेबल पे ठीक है तो यह तो फूट चेंट के बारे में सारा के सारा भी फूट चैन क्या है किस टाइपी होती है अब ही कोस्ष न आतकः यहा से बहता है कर्यक्टर स्टिक्स और फूट कि यहां से बनेगा एक तो food chain की definition और दूसरा क्या बनेगा भई characteristics, character में तो क्या क्या खास बात है वे इस topic में तो सबसे पहले आपने देखा होगा कि जितने भी यह transfer हो रही थी energy एक sequence में होती, straight line में तो सबसे पहला first point तो बनेगा भई जो food chain होती है food chain is always straight line एक straight line में चलती ही भई ठीक है, और क्या हो सकता है भई सोचो सोचो, फिशल example में क्या था मतलब एक transfer जब energy हो रही है producer से consumer and consumer से फिर then decomposer तक तो एक sequence में चल रही है energy तो energy transfer is क्या सी है energy का जो transfer हो रहा है भई energy transfer क्या सा हो न चीए भई unidirectional ठीक है unidirectional है अच्छा एक बड़ी कमाल की बाद है इसमें एक topic के बीच में मैं बिल्कु skip कर रहा हूँ ठीक है और वो वहाँ से question बनने वाल है तो आगे मैंने question दिया है वहाँ पर मैं उस question को describe करूँँगा पूरा ठीक है, तीसरा है गया वई कीजिए जो food chain है इसमें सिरफ maximum कितने level हो सकते हैं maximum आओ सकते हैं three to four level हो सकते हैं मतलब अब यह बाद बाद सार फिर level आगया यह level को एक बार बताओ बिल level का मतलब क्या है यह एक graphical representation है जिसे हम ecological pyramid बोल देते हैं इसमें क्या होगा बड़ी different different एक step बना देते हैं जिसमें हमने consumers को और producer को divide कर दिया है उसको ही हम बोल देते हैं level यह topic level बोल देते हैं topic level यह इसमें steps बोल देते हैं एक representation जिसमें हमने organism को divide कर दिया है सबसे पहले हमारा producer आ जाएगा भी फिर उसके बाद primary consumers फिर secondary फिर tertiary तो एक pyramid बन जाएगा उसे उसे हम बोल देते हैं ecological pyramid इसको मैं एक example से दूँगा अभी next slide में भाई three से four tropic level होंगे ठीक है एक question यहां से बनेगा भाई इसके उपर और last one मैं बता रहा हूं भाई इसके उपर भाई जब producer energy को बनाएगा यानि food बनेगा photosynthesis process से तो सिरफ only one percent of energy ही transfer होती है कहां पर plants की formation में यानि जब वो carbohydrates prepare कर रहे हैं तो sun से जो भी light आ लिए सिरफ उसका one percent वो use करेंगे ठीक है जब यह plants producer बन चुके है ना energy transformation इसकी eat करने से सोगा तो only ten percent energy ही transfer होगी ठीक है कहां पर primary consumer में ठीक है बाके 90 percent कहां गी 90 percent पर लोस हो जाती है heat की form में यह याद हना भी यहां से दो point पर ताम हीने और इन दो point पर question बनता है ठीक है चलिए भी अब देखते है हमारा first question क्या है भी define ecosystem यह मैंने आपको first video में बताया था कि ecosystem क्या होता है ठीक है so ecosystem में structural or functional unit है biosphere की ठीक है autotrophs are the first level of food chain बई वो पूछ रहा है कि autotroph autotroph को होना है भी plant वो हमारे first level है food chain का बिलकुल सही है give reason क्यों है because plants that is the producer or autotrophs are only organism that produce their own food by the process of photosynthesis मतब इससे पहले कोनी बनेगा भई सबसे पहले कोन आए है plants आ रहे है उसके बाद हमारी chain start होती है जिसे हम बोल देते है food chain so सिरफ autotroph ऐसे organism है जो अपना food खुद प्रिपेर कर रहे है और खुद food बन जाते है किसी consumer का मतब primary consumer का ठीक है so these are the first level organism या these exist at the first level समझके चले भई अब ये question में भई देखते हैं ज्यां से रिट करना बोल रहे हैं कि ये ना food chain frog, grass, insect, snake assign tropic level to the frogs very good to which category of consumer do they belong to बट कौन कौन से है frog, grass, insect and snake चलो ले लेते हैं भी frog, insect, grass and grass के साथ क्या भी snake, चलो snake अब वो कह रहा है भी ये tropic level में इसको arrange कर दो सबसे पहले ठीक है और सबसे पहले level पर कौन सा आता है अब last में कौन सा आता है तो सबसे पहले में trophic level को क्या बढ़ाए था these are the steps involved in the transferring of energy of food chain food chain में ये किस level पर मतलब सबसे पहले कोन आ रहा है energy transformation level by level हो रही है उसको मोलते है tropic level अब वो कह रहा है कि सबसे पहले कोन आना चाहिए भी इसमें तो भी सबसे पहले सबसे पहले जो हमारा level होता है वो होता हमारा producer का तो producer कोन नहीं इसमें से भी हमारा producer साफ देख रहा है भी ये रहा तो यहां पर आ जाएगा भी grass यह आगे हमारा level बन उसके पास क्या आएगा भी second में grass को कोन इट करेगा भी grass को इट करेगी insect यानि consumer यह हमारा आ गया consumer one और चो insect को कोन इट कर रहे है भी frog यह हमारा secondary consumer आ गया अब भई अब secondary consumer हमारा आप किसको इट कर रहे भी snake eat कर लेगा किसे ठीक है हमारे भई frog को यह हमारा आ गया भई consumer 3 जिसे हम बोलते है tertiary consumer ठीक है यहां आ गया snake अब level 1 पर लेवल देखो कौन कौन से आए सारे हाँ पर कितने कहां कहां पर अरेंज हो रहे यह सारे है बहुत ही इजी कोशन था था तो हमारा consumer 1 consumer 2 consumer 3 और नीचे हमारा producer आ जाएगा लेवल वन के अंदर यह हमारा ट्रोपिक लेवल होता है बहुत अच्छा कोशन था कर देंग अभी अभी तो था यह तो कि food chain क्या था इस पर कैसे क गॉंज हुआ कि अब जूरूरी थोड़ी है कि फो प्रोंग यह जोेंजिवर फोर इंसेक्ट खाएगा कि कैशन यह होसकता है यहां पर इंसेक्ट के खाने के लिए गरांस ही है यह फीक है इन्स पल्स खाएंगे यहां पर ग्रास वूंपर भी तो होसकता था अगर ग्रास वूपर होता तो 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 ज़़रूरी तो नहीं है किterm बैं। इन्सेक्ट को एट करने के लिए इंसेक्ट को को एट रहा था वही इंसक्ट को इेक फुरॉब हैं बाड बर्टक बोलडते हैं एस जरूरी नहीं है कि सिरफ एक सीवेंज में चलेगी हमारी चेन ठीक है एक हमारा जो फूड है उसको खाने के लिए नंबर ओप और निसम होंगे बैई जरूरी नहीं है कि एक ही होगा अगर एक ही है तो फूड तो फूड वैब को डिसकस करेंगे और मैं आपको बताया था कि भी आपको ट्रोपिक लेवल दुबाला से पता हुआ एक्जांपल के साथ तो यह हमारा भाई ट्रोपिक लेवल है ठीक है यह देखो यहां पर डिफेंट डिफेंट ऑर्गिनिजम को अरेंज किया हुए पिराम यहां बोला से कि उत्वादि यहांनि अपका प्रडूजर मतद प्लांट एक यह मैं लेवल न में आ अज़े लेवल टू में फ्राइमिरी लेवल वन अच्छाब टू में कौन होगा जोडिक करेका यांनि ऍगरांस ओपर यह हमारा अगया भी लेवल टू तेग है उसके बा क्या होगा भई इसे टर्शेटी वाले खा जाएंगे कार्णिवोरस ठीक है इसको हम बोल देंगे लेवल अरे यह लेवल टू लेवल थ्री एंड लेवल फोर आ गया हमारा ठीक है और यही कोश्र में आपको पिछे दिया रहा बट वहाँ पर हमारे पास कार्णिवोर में यहा लेवल वन यहां से स्टार्ट होगा और जितने भी कंज्यूमर है इनको हमने डिवाइड कर दिया है लेवल टू लेवल थ्री लेवल फोर में चले बई आप चलते हैं हमारा फूड जैब के बारे में एक बार डाइगरम को जल्दी से देखते हैं यहां से हमारा टॉपिक स् सारी इसको थोड़ा सा और उपर लीकर चलते हैं ठीक है चलो ववजे यहां अब आपको देखर होब सारे हैं यहां पर प्लांत यह इव्लांत है यह बेंडर का मैंगो का प्लाविक बांट से सब्सेर्ist के आपको पता हिए जूप करतीए टाइज सो चलो अगर बात करते हैं यह यह हमारे लेवेंडर को भी खा सकती है और फलावरिंग प्लाट से आपको पता ही है जूस पर बैर करती है स्यम है यहां पे कोन थुष्मन खेतों में किसमें मैं और टिड़े लूपर आप यहां पर इसमें में आप refers वे अती है मख्यां में मख्यां बहुति हैं तो यह आपकर सारे नीचे हमारे कोंको उसी गिर यह सारे हमारे आगे हैं यह हमारे आगे हैं पड़िव्जर मतलब लेवल फ़से मतलब लेवल वन ठिक देता हूं लैवल पर चलवा यह दो कौन है कर्या है कि यह कॉन को सिरफ इतित करेगा अभी के लिए मानबके साल एक किसी और ठीच कर रहे हमारे जो क्राइबरी यह और प्राइबरी नता तरह यह विझत टा that है बहुत क्या पता अब कि सो रहे होतें तो प्राइब के हैं अगे इंग व werden सब सो रहे होते तो भाहि हमारे रैठ जी आ गहे हैं यह को इत कर सकता था रही मत खाना थो उसने बनने ही बनना है जाए में ड़का किसी हो बने गई ठीक है अब माल लीजी अब इसको फ्रोग नहींड कर लिया है आप प्रोग को क्या पताता कि उसके स्नेक दाजा जी वहाँ पर वेट कर रहे हैं तीक है पाई था नव जहरी रहा सबसे जहरी रहा पडोसियों से भी जाएँ थीक है तो यहाँ पर वही इस फ्रोग को एड कर ल रोर यहां पर रगल्ड और आप देख सकते हैं एक चीज क्या है अभी इसने लास्ट जो हमारे पास अईरा काशड़ी बोर ने क्या वर्लिन इसको बीजिकर सकते हैं कशलें तो यहां पर कुछ ऐसा नहीं दिखते हैं आपको कि हाँ एक सीकेंस में ही खाना चल रहा है यहां पर नंबरों पाथ्वेज हैं खाने के फूड के तो हम यहां पर कह सकते हैं क्या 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 सकते हैं इस नेटवर्क और फूड़ चैन का इंटर कनेक्टिड यह इंटर कनेक्टिड है अट डिफ्रेंट या वेरियस ट्रोपिक लेवल बहुत शारी इसमें ट्रोपिक लेवल बन रहे हैं ऐसा नहीं है बहुत सारे मतब different various topic level कैसे बन रहे हैं बही कोन है grass open ने eat करा अब यह food chain यहां चल देने को यह food chain कैसे चल रही है grass open को eat किया rat ने rat को snake नहीं और snake को eagle लें यह food chain चल रही है सारी कि सारी तो यहां से चलता जाएगा अगर यहां पर यह organism होगा ही नहीं तो क्या अपना स्नेक अपना फूड नहीं पर पेर करेगा बिल्कुल करेगा भई इस ग्रावस उपर को तो खाना ही खाना है इसको चाहिए इस रैट खाए चाहिए फ्रोग खाए ठीक है अब फ्रोग जाएगी वहीं ठीक है ना तो नंबर ओफ पास्वेश अविलेबल है तो उसमें कहने का मतलब किया कि फूड वह होता क्या है बिच में नंबर ओफ फूड चेंट इंटर कनेक्ट होती है तो यह बात की हमारी फूड वैप के बादे में तो जैसे हमने फूड चेंड की करेक् होती ही नहीं है तो जैसे हमने बात की थी फूड वैप की फूड चेंड की हम बात करते हैं तो हम फूड वैप की वी करेक्टर स्टिक्स ले लेते हैं क्या आपने की जल्दी से बताएंगे तो दिखी नहीं रहा है कुछ लोग बही करेक्टर स्टिक्स ओफ फूड वैप फूड वैब अच्छा वही फूड चैन में कैसे चल रहे थी linear बट इसमें non-linear ठीक है अच्छा non-linear के साथ क्या जिन रहा है आपको कि जरूरी नहीं है कि एक path में ही खाना चे मिलेगा बट number of pathways है so number of pathways are available ठीक है ना और यहां से हमें क्या पता जगते हैं कि हमें यहां से number of population यह crowd हमें पता लग सकती है population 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 मतलब हम यहां से different organism की population तो हम crowd को हम count कर सकते हैं कि वह कैसे food prepared हो रहा है एक नहीं मिला तो यह सही वह आज रोटी नहीं मिली तो चाव तो खाई सकते हैं वही तो ऐसे हमारे food web के साथ है ठीक है अगर यह नहीं मिला भई रैट तो फरोग खा लेंगे भई खा लेंगे नहीं खा लेंगा हम नहीं खाते हैं हम vegetarian है ठीक है और यह भी question आएगा भी आज मां को बताने वाला है इस point में कि वेजेटेरिन होना क्यों जरूरी है बहुत ही important topic था और है भी आगे next video में study करेंगे कि जो non-based खाते है और जो vegetarian है इन दोनों में कुछ difference आ रहा है और इस difference बड़ा ही important topic है एक general knowledge के एक है question के ही NCRT ने बहुरे सारे question इसमें दिये हुए ऐसे कि आपकी जनरलाइस से related है ठीक है चले है अब बार करते हैं हमारा मां बार बार आपको करता है ecological pyramid ecological so we क्या है ecological pyramid यह देखो यह वो पिरामिड है जहांकर different steps में हमने organism को arrange किया है so these are the graphical representation ठीक है यह representation है यह यहां हमने organism के यह आप कहा सकते है different tropic level को एक प्रेजंट कर दिया है और इसे ही हम बोल देते ecological pyramid यह आई ठीक पिछले 2014 से 16 के बीच में यह question आया हुआ है ठीक है तो ecological pyramid होता कहा है so nothing need to worry ठीक है these are the graphical representation इन विच ओर्गनिजम आर अरेंज इन different tropic level ठीक है different tropic level में जो ओर्गनिजम को अरेंज करने की representation है that is called क्या कहते बई ecological pyramid ठीक है so this is all about the ecological pyramid how food chain and food web are interlinked and food chain and food web के साथ साल यह कैसे एक दूसरे से relate है बई question तो आना ही चाहिए बई इसके उपर आना चाहिए चलो बई एक activity portion करते हैं ठीक है इस activity को थोड़ा था लेकर चलते हैं यहां से जूम कर लेते हैं ठीक है यह आगया question हमारा चलो अब आपको इसमें arrange करना है ठीक है इस activity को complete करना है आपके पास क्या है मैं आपको example देता हूं चलो आपके पास mouse है upo iơn उना देट अइसकित इडिंग बर्ड's है होट आपको éléments से अरेंच करना है कि पहले प्रेटफर प्रेया देटर अजए पूंहें प्रिडेटर जो फिन्हें पने परेगक हें को चैजिक है जासे आगर हम हम कूं कर सकते हैं ऊस्म औरक हों कि हैं यह सारे प्रिड Hyatt जो हमारे कंजूमर्स के उपर प्राइमरी कंजूमर्स पर सेकेंडरी के अपना फूर्ट बनाते हैं चलो बहुत को देखते हैं तो पूड़ा सा ध्यान लगाना इसमें तोपिक हमने सारा किया है आपको थोड़ा सा अटेंशन देना है किसको करना कैसे हैं अब यहां देखो आपके पास तीन देए होई हैं कंजूमर्स प्राइमरी कंजूमर्स में कौन आएगा देखते हैं सबसे पहले अगर हम बात करते हैं फोक्स की और होक की ठीक है यह उपर आएगे सिरफ क्योंकि यह कार्णिवोरस है तो आप देखते हैं यहां पर कौन और फॉकस खाँ सकती है फॉकस खाई अभी फॉकस उडी का लेगा फॉकस खालेगी तो फॉकस नहीं खाई गे वह कहीगी थो तो मुझे नहीं भॉटा खांड़ा दो थिक जे आधा है जब इंसेक्ट इटिंग बर्ड इंसेक्ट इटिंग बर्ड तो इंसेक्ट खाएगी न तो यहां पर हम ले लेते हैं इंसेक्ट पीड़े हैं वह खाएंगे इंसेक्ट इटिंग बर्ड इंसेक्ट वाले बर्ड ठीक है यह भी फिल हो गया तो हमारा इंसेक्ट इटिंग बर्ड गय इंसेक्स गया अब बचा भई हमारे पास fox fox and rabbit तो तो जहां मर्जी जाए वो फूड तो बनेगा चाहे वो फूड बने भई इस तरिके से बचा कोशन है कैसे फूड चैन फूड वड है एक ही ठीक है तो इस अगर बात करें जारी की सारी एक एक food chain है देखो यह रही बट अब जरूरी थोड़ी है कि इस mouse को इसको rabbit को यह चेन हम लेते हैं दूसरे कलर से पताते है वही यह रही यह हमारा ग्रांस चल रहा भाई यह रही हमारी rabbit तर rabbit को folks नेखा लिया ठीक है क्या अब दफोक्स होई ना वही ठीक है तो वेटा path change हो गया खाना दो बनाना ही बनाना है कैसे वर जी बनाओ तो number of pathways available है that is called food web और आगर linear chain चल रही है ठीक है that is called food chain अब linear chain में पर एक question शोड़ता हूँ मैं आपके लिए अब यह fox है यह hawk है इनको कौन eat कर सकता है यह बताओ बस ठीक है इनके उपर भी क्या कोई हो सकता है comment section में आप डालेंगे कि क्या hawk और fox को कोई eat कर सकता है कि इनके उपर भी कोई consumer हो सकता है कि नहीं है या comment करेंगी ठीक है भी चलिए भई अब बात करते है बड़ा ही important topic very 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 important सर कितना very है इतना very है कि बहुत बार आज उत्या question इस पर ठीक है तो 10% लोग की बात करते है 10 यानि 10 का दम तो 10 के धम की series में क्या रहा भई क्या बात करते है सर अभी बता देंगे 10 का दम तो 10 का दम भई क्या है दस का मतलब क्या है भई अभी 10 क्या रहा यहां पर किसका percent लोग किस ने दिया था तो पहले पता कर लेते है वई एक हमारे बाइसा थे कौन थे भई लेंदिमन ने 1942 में एक लोग दिया था that is called 10% लोग मतब 10% एनरजी का यहां पर 10 जो वर्ड है वो किसके लिए है कि जब एक और्गिनिजम से दूसरे और्गिनिजम यहां आप कह सकते हैं कि वन ट्रोपिक लेवल से दूसरे ट्रोपिक लेवल में जाएंगे तो सिरफ ओनली only and only 10% energy ही transfer होगी ठीक है तो only 10% energy is transfer कहां से बई कहां से transfer होगी from one tropic level to another tropic level बई एक ट्रोपिकल लेवल से दूसरे ट्रोपिक लेवल में जाएंगे तो सिरफ 10% energy जाएगी बाकी की 90% 90% कहां गई बई देखते हैं बई यह हमारे बई प्यारे प्यारे फूल जैसे मेरे दोस्त हैं फूल ठीक है बई यह producer है ठीक है जब यह producer को eat करेंगी ग होंगा इसी स्नेल यह हमारा प्राइमरी गंजुमर है अभी प्यारे प्यारे फूल खाके आया भी चल रहा था इसको क्या पता था आगे जाके यह खुदी फूड बन जाएगा ठीक है जब इसने फ्लार्स को eat किया तो भाई सिरफ 10% energy की ट्रांसफर होएगी स्नेल के अंदर अच्छा और बैया बिचार स्नेल दीरे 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 चल रहा था इसको क्या पता था दीरे दीरे चलते चलते दीरे जरे खाना बन जाएगा अब यह सेकेंडरी कंजुमर का फूड बन गया नाओ वट एनरजी ही है इसके अंदर जितने एनरजी थी ओनली 10% ऑफ वीच इस ट्रांसफर टू सेकेंडरी कंजुमर और सेकेंडरी कंजुमर में इसकी 10% energy कहां ले भी ट्रांसफर होगी अब यह भी फूदब फूदब के चल रहा था और यहां थे फूदब के कहां पहु ट्रांसफर होगा कहां पर भई हमारे फॉक्स में ठीक है जो मारा टर्शिरी कंजुमर है ठीक है तो इस तरीके से सिर्फ 10% energy ट्रांसफर होती है बागी की 90% कहां गई कहां गई रहे पुष्पा पुष्पा कहां गई यह 10% energy है यह हीट की फॉर्म में लोस हो जाएगी तो इसलिए इसका एक मां हो और है इसका नाम है एन्ट्रोपी लों एन्ट्रोपी या सेंदी लोव धर्मो डाइन्निमी या देखना थर्मो या मिन heat, dynamic तो second low thermodynamic बोल देंगे हम इसे या बोल देंगे 10% low जिसके coating सिरफ 10% energy ही transfer होगी चले बई एक question देख रहते है इस पर ठीक है, चलो बई यह रहा बई, question यह है अब आपको बताना, how much energy is lost कितने energy lost हुई है बई देखते है बई, यह हमारे पास यहां से energy आ रहे थी यह रही यह हमारी energy आ गए बई ठीक है, कितनी आ रहे है बई यहां देखते है बई, thousands joule energy आ दिया 1000 joule, अब मैंने बोलता भी 10% 10% क्या बोलता है लो कि जो 1000 है इसकी सिरफ 1% प्लांट्स के अंदर जाए पहले बताता भी या रहना प्लांट्स जब फोटो सिंट्रीशिस करेंगे तो sunlight का सिरफ 1% energy लेंगे, उसके बाद 10% लो लग जाएगा भी ठीक है, अब 10% का मतलब क्या भी इसका 10% यहां जाएगा इसका 10% यहां जाएगा ठीक है, और बाकी का 90% कहां गया है भी, बाकी का 90% जो है energy वो heat की form में low सो जाएगा भी, समझ गई energy low सो जाएगी in the form of heat तो यह हमारा क्या है भी यह हमारा 10% low है चलिए भी, अच्छा कोशन था आप देखते भी यह चीज़ क्या है वो बोला भी sun है यहां पे 400 100 किलो जूल energy थी यह जू प्लैंटों जो हमारे कहां पर था भई यह हमारे aquatic में था भई aquatic अलएग टोपिक किया था हमने food chain था यहां से फिर स्मोलर फिश तक गई भई 10% हो गया, यह देखो 40 से 4 हो गया और 4 से फिर उसका 10 बिख सिश में यानि शार्ख में सो भई यह क्या डिपिक्ट कर रहा है क्या बता रहा है यह बता रहा है सर लैंडी मन का 10% लो simple question बहुत ही CBSC 2012 में आया हो रहा है बहुत है ठीक है और देखते हैं CBSC 2016 का question है आप देखते है question क्या है what will be the amount of energy available to the organism at second tropic level of food chain available at first level is thousand बहुत है जिसको पता होगा first level second level क्या होता है जिसको पता होगा tropic level क्या होता है तभी question कर पाए है बही तीक है अब यह हमारा level 1 था बही level 1 इसमें कितने energy है बही thousand joule है अब वो कहरा है कि second level level 2 में जब जाएगी लेवल 2 का मतलब क्या बही primary consumer primary consumer में कितने energy जाएगी इसकी 10% जाएगी 10% गई तो कितनी गई सिरफ 100 joule बची है 100 joule so this is the right answer 100 joule औरे 100 का यह यह आप अब भी 100 so this is all about question देखो कितना अच्छा कोशन था बिल्कुल इजी कोशन आया आपको प्रीवीश एर में ठीक है सिरफ कंसेप्ट समझने आपको अब देखते हैं और कोई कोशन बचता है एक और कोशन बच गया बैली में आया था देली बोल्ड में 2012 में ठीक है यह कोशन इंपोर्डेंट है ज्यान से रीट करना फूड चेने अकरिंट फोरेस्ट ग्रास डियर लायंग को एफ थाउजन जूल ओफ सोलर एनरजी इस अगलेबल टू ग्रास वह यह हमारे चंद्ध मामा यह हमारा चंद्ध मामा टिक है अचन्द मामा क्यों सूरज है सूरज चाचु है चंद्ध माम असेडा चूचा गे इन्होंने कितने इनरजी दे एनोने देयाव थाउजन जू है हमारे प्लांट्स को अब को जब प्लांट्स करते हैं कितरा परिसेंट अ हो तो किसा रशानिक देंगे तो टैनिए थाउजन का वन पर्सेंट कितना हो गाइँ वेफित हाणड़ जूल यानि इनके पास प्लांट के पास सिरफ हंड़ड ऑये आहिए ए अब ग्रास के पास हंड़ड जूल आई टिके कि अब ग्रास हमारे ग्रास पास कितनी इनर्जी इसके पास हमारे पास है 100 जूल यह गई यह गई बहुती कहां करते हैं गलती यहां करते कि आप यहां पर भी 10,000 का 10% ले लेते हैं और वो आप ले लेते हैं यहां पर 1000 ठीक है यह गलती नहीं करनी आपको जिरा 10,000 का 1% सिरस जाएगा प्लांट के पास और फिर प्लांट से फर्दर 10% लोग ठीक है नेक्स वीडियो में करेंगे वेस्ट क्या होता है और किस तरह के से ग्लोबल वामिंग और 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 काम कर रही है क्या हो रहा है उसके क्या साइट इफेक्ट है तो इस टोपिक के बारे में झाल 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 झाल